Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज जो है ना मैं बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही फटाफट से बनने वाले रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिसको आप बहुत जल्दी मिनटों में बना करके रेडी कर सकते हैं। ये हैं ब्रेड पकोड़ा, जिसमें हमने कोई आलू की स्टफिंग नहीं भरी है, कोई हमें आलू बॉईल नहीं करना है। ये फटाफट से एक अंडा डालने से ही बन करके तैयार हो जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए, देख लेते हैं किस तरह हमें इनको बनाना है। तो ये जो हमने वाइट ब्रेड लिया हुआ है यहाँ पर, इसके मैंने 10-12 स्लाइस निकाल लिए हैं। अब ये जो है ना, इस टाइम कच्चा जैसे होता है, इसको हमें ना सेक लेना है थोड़ा सा। तो लोहे के तवे पर हम कोई घी वगैरह नहीं ऐड करेंगे, बस ऐसे ही मीडियम फ्लेम पर जैसे ही तवा गर्म हो जाएगा एक एक ब्रेड को हम रखते जाएंगे और अलट पलट के इसको हम सेक सेक के रख लेंगे। इससे क्या है ना, ब्रेड में जो एक कच्चापन होता है ना वो दूर हो जाएगा और ये थोड़े हेल्दी हो जाएंगे। तो सारे ब्रेड जो हैं इसी तरीके से हम सेक करके रेडी कर लेंगे। इसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो सबसे पहले हम इसकी है ना कटिंग करेंगे, चाकू से इस तरह से काट लेंगे इसको। तो ये देखिए, कटने में जो है ना इस तरह नाइफ से कटने में दिक्कत कर रहा है क्योंकि ये हल्का सा सिक चुका है। तो हम इसको क्या करेंगे, कैंची से कट करेंगे। तो ये फटाफट बहुत ही आसान तरीके से कट हो जाएगा और कहीं से भी इधर उधर से टूटेगा नहीं, जहाँ से आप कट करेंगे वहाँ से कट हो जाएगा। आप देख सकते हैं फटाफट। तो कैंची से हमें इसको कट कर लेना है। अब हम एक मिक्स बॉल लेंगे, इसमें हम ऐड करेंगे एक कप, एक बड़ा कप भर के बेसन। आप अपने हिसाब से ब्रेड की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं और बेसन की मात्रा भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब हम देखिए यहाँ पर एक अंडा मैंने लिया हुआ है। मैंने आपको पहले ही बताया कि एक अंडा बेसन में ऐड करने से ये बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी जो क्रिस्पी नाश्ता है वो बन करके तैयार होगा और बिना आलू की स्टफिंग के बहुत ही लाजवाब। तो देखिए इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे हम, जैसे एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच से भी कम हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच हल धनिया पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला, एक चम्मच आमचूर पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे। और हरी सब्ज़ी में आप इसमें डाल सकते हैं प्याज, हरी मिर्च और हरा धनिया मैंने यहाँ पे छोटा-छोटा कट करके डाला है। आप चाहें तो इसमें गाजर या फिर शिमला मिर्च या अपनी पसंद की पत्ता गोभी कोई भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं। तो मैं बस यहाँ पे अनियन और हरा धनिया पत्ता ही ले रही हूँ। अब हम इन चीज़ों को मिक्स करेंगे थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के। इसका जो है ना एक इस तरीके का बैटर बनाएंगे हम, ना ही ज़्यादा पतला हो और ना ही ज़्यादा गाढ़ा हो, जो कि ब्रेड पे अच्छे से चिपक जाए। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का हमको इसका बैटर बना करके रेडी कर लेना है। तो इधर बैटर भी रेडी हो गया है। अभी चलिए फ्राई कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम कढ़ाई रखेंगे गैस चूल्हा ऑन करके और उसमें ऑयल ऐड कर लेंगे। रिफाइंड ऑयल मैंने यहाँ पर ऐड किया है।
अब जैसे ये गर्म हो जाएगा, हम एक ब्रेड की स्लाइस लेंगे जो हमने कट करके रखे हैं और यहाँ पे जो है ना इस बेसन में इसको डिप करेंगे। आप ना कभी एक अंडा डाल के बेसन में बनाना, बहुत ही टेस्टी और लाजवाब ये जो हमारी रेसिपी है वो बन करके तैयार होगी। बहुत ही बढ़िया स्नैक्स ये बनकर रेडी होते हैं। तो देखिए आप चम्मच से इस तरह ऊपर से और बेसन भी इस पर ऐड कर सकते हैं। वैसे तो ये अच्छे से डिप होके इस पर लिपट जाता है। और इसी तरीके से हम दो या तीन जितने भी कढ़ाई में आ जाएंगे स्लाइस उतने हम ब्रेड यहाँ पर ऐड कर देंगे। और जो गैस की फ्लेम है ना उसको लो टू मीडियम रखना है हमको, हाई पे नहीं रखेंगे, नहीं तो अच्छे से ये क्रिस्पी नहीं सिकेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर एक से दो मिनट में ये अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। तो बस कभी भी मेहमान आए या कभी नाश्ते में रोटी बनाते बनाते, पराठे बनाते बनाते थक गए हों तो आप मज़े से ये जल्दी से फटाफट पाँच से दस मिनट में बना करके रेडी कर सकते हैं। ना आलू उबालने का झंझट है ना कोई, और हेल्दी भी होते हैं ये। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह हम सारे जो ब्रेड हैं वो सभी को हम इस तरह फ्राई कर लेंगे। और आपको अगर मेरी रेसिपी आज की पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर से शेयर करें और इसको अपने घर पे ट्राई करें। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर सारे ब्रेड जो हैं स्नैक्स वो रेडी कर लिए हैं और बहुत ही मज़ेदार ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। आप शाम के टाइम या सुबह के टाइम कभी भी ब्रेकफास्ट में या फिर स्नैक्स टाइम में इनको बना करके एंजॉय कर सकते हैं। ये बहुत ही बढ़िया टेस्टी बनकर तैयार होते हैं और कुछ ही चीज़ों से ये घर की ही इंग्रेडिएंट से बनकर रेडी हो जाते हैं। चलिए फ्रेंड्स मिलती हूँ मैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।